हेलो स्टूडेंट, मैं Dr.Lata Agarwal। आज हम B.A. Part थर्ड ईयर में पार्ट टू के अंतर्गत कॉर्नवालिस के जुडिशियल रिफॉर्म्स के बारे में पढ़ेंगे। कल हमने एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म के अंतर्गत उसके प्रशासनिक और व्यापारिक सुधार के बारे में पढ़ा। आज जुडिशियल रिफॉर्म्स। सत्रह सौ छियासी में कंपनी ने एक उच्च वंशीय कुलीन वृत्ति के व्यक्ति Lord Cornwallis को पिट्स इंडिया एक्ट, एक्ट के अंतर्गत रेखांकित शांति स्थापना तथा शासन के पुनर्गठन हेतु भारत का गवर्नर जनरल बनाया। हालांकि वह व्यक्ति ईमानदार था, कर्तव्यनिष्ठ था और प्रशासनिक कार्यों की के बारे में जानकारी रखता था। उसने जब यहाँ आकर के देखा तो सबसे पहले उसने न्यायिक व्यवस्था को भी सुधारने का प्रयास किया, प्रशासनिक व्यवस्था के साथ-साथ। उसने न्यायिक व्यवस्था को में सुधार करने के लिए एक कॉर्नवालिस कोड, कॉर्नवालिस संहिता का निर्माण किया और जो सत्रह सौ तिरानवे में लागू की। इस सुधार के अंतर्गत उसने प्रसिद्ध सिद्धांत सेपरेशन ऑफ पावर, शक्तियों के पृथक्करण पर जोर दिया। उसने कर तथा न्यायिक प्रशासन को पृथक कर दिया। उस समय तक जिले के कलेक्टर के पास भूमि कर विभाग, विस्तृत न्यायिक और दंड न्यायिक शक्तियां होती थीं। कॉर्नवालिस ने अनुभव किया कि कलेक्टर के रूप में किए गए अन्याय का निर्णय कोई स्वयं न्यायाधीश के रूप में कैसे कर सकता है। जमींदार तथा कृषक को इस न्याय में विश्वास नहीं होगा। अतएव कॉर्नवालिस ने कॉर्नवालिस कोड द्वारा कलेक्टर की न्यायिक तथा फौजदारी शक्तियां ले ली और उसके पास केवल कर संबंधी शक्तियां ही निहित रहीं। दीवानी न्यायालयों के कार्य के लिए एक नए अधिकारियों की श्रेणी जिला न्यायाधीश गठित की गई और इसके फौजदारी तथा पुलिस के कार्य भी दिए गए। इस प्रकार उसने दीवानी अदालतों का विभाजन किया। छोटी अदालत जो मुंसिफ कहलाई, जिला अदालत जो जिला दीवानी अदालत कहलाई, प्रांतीय दीवानी अदालत जो प्रांतीय प्रांतों में स्थापित की गई थी, जैसे कलकत्ता, ढाका, पटना, मुर्शिदाबाद आदि में अलग-अलग न्यायाधीश नियुक्त किए गए। सदर दीवानी अदालत, प्रांतीय अदालत के ऊपर एक सदर दीवानी अदालत स्थापित की गई। न्याय के सबसे अंतिम दीवानी अदालत थी। इसी प्रकार क्रिमिनल कोर्ट्स के लिए फौजदारी अदालतों का भी विभाजन किया गया। दरोगा अदालत, जिला निजामत अदालत, प्रांतीय निजामत अदालत, सदर निजामत अदालत। कॉर्नवालिस कोड के अंतर्गत निजामत या फौजदारी अदालतों की में न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई। न्याय व्यवस्था को प्रशासन से अलग कर दिया। यही उसकी महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। कलेक्टर से जब उसने न्याय संबंधी अधिकार ले लिए तो कलेक्टर का भ्रष्ट होना या भारतीय प्रजा के प्रति अमानवीय व्यवहार करना बंद हो गया। कंपनी के कर्मचारियों पर जो मुकदमे चलाने की व्यवस्था की, वह भी उसने अलग से की थी। इस प्रकार न्याय व्यवस्था को प्रशासन से पृथक कर उसने कंपनी के आर्थिक हितों को भी ध्यान में रखा। दोनों दीवानी और फौजदारी दोनों के अंतर्गत सुधार करने का उद्देश्य भारतीय जनता को हक या न्याय निर्णय देना नहीं था, वरन वह ऐसे न्यायाधीशों की नियुक्ति करना चाहता था जिससे कि अदालत में ब्रिटिश अधिकारी या ब्रिटिश व्यक्ति यदि कोई कानून का का विरोध करता है या किसी कारणवश दंडित किया जाता है तो वह दंडित होने से बच सके और उसने इसका जितनी कोशिश हो सकती है उसने ये प्रयास किया। प्रांतीय भ्रमण करने वाली अदालत जो दीवानी अपीलें भी सुनती थी, फौजदारी भ्रमण करने वाली अदालत के रूप में कार्य करती थी। इनमें भारतीय काजी तथा मुफ्ती होते थे। इन्हें मृत्युदंड देने की अनुमति थी, परंतु उनकी पुष्टि पर सदर निजामत अदालत द्वारा आवश्यक थी और सदर निजामत अदालत के अधिकारी मूलतः ब्रिटिश ही होते थे। इस प्रकार उन्होंने न्यायिक सुधार के माध्यम से पुलिस व्यवस्था को भी शक्तिशाली या सुदृढ़ किया। बाजार में से तो लोग सूर्यास्त के पश्चात गुजरते नहीं थे। पुलिस अधीक्षक सुपरिटेंडेंट भी जो प्राय भ्रष्ट थे, उनमें ईमानदारी लाने का उसने प्रयास किया। अंग्रेज दंडनायकों को ज़िले के ज़िले के पुलिस का प्रभार भी दिया गया। 400 वर्ग मील के क्षेत्रों में ज़िले को विभाजित किया गया और प्रत्येक क्षेत्र में एक दारोगा उसकी सहायता के लिए पुलिस कर्मचारी नियुक्त कर दिए गए। ये छोटे अधिकारी जो मूलतः भारतीयों को नियुक्ति दी गई थी। कर संबंध के अंतर्गत कर के अंत कॉर्नवालिस ने जो 36 प्रकार के कर लगे थे वो 23 कर दिए गए और उसने पुरानी राजस्व समिति कमेटी ऑफ रेवेन्यू का नाम बदलकर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू रख दिया गया। इसका कार्य कलेक्टर के कार्य का निरीक्षण करना था और 1790 तक वार्षिक ठेका चलता था। 1790 में कॉर्नवालिस ने कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स की अनुमति से जमींदारों को भूमि का स्वामी स्वीकार कर लिया। यह भी इसकी एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी। उसने शर्त यह रखी कि वे वार्षिक कर कंपनी को देना स्वीकार करे। ठेके की राशि में से एक बटा ग्यारह भाग कम कर दिया गया और यह व्यवस्था उसने दस वर्ष के लिए लागू की गई और सत्रह सौ तिरानवे में इसे स्थायी बना दिया गया। इस प्रकार Lord Cornwallis ने अपने अधिकारियों को भ्रष्ट होने से रोका और न्याय व्यवस्था का पृथक्करण कर उसने, हालाँकि भारतीयों को कोई न्याय दिलाने का ऐसी महती भूमिका नहीं निभाई, हाँ इतना अवश्य है कि उसने ब्रिटिश अधिकारी और ब्रिटिश प्रजा के हित में कार्य किया। धन्यवाद।